वेलकम अगेन बच्चो और बच्चो इस वीडियो में डेसकस करेंगे हम वरक्षीट 62 जो की आपकी 6-8 ख्लास के लिए है और ये हिंदी मीडियम की वरक्षीट है बच्चो आपकी ये सामाजिक विज्ञान की वरक्षीट है जो आपके लिए 15 सेप्टेंबर 2020 के लिए अपक का नाम लिखना है आपको यहाँ पर आपको इंगिया का पॉलिटिकल मैप जो है वो दिखाया गया है लद्दाख अब जो है जो ही लद्दाख आपको पता है केंदर साशिते प्रदेश बन गया है जम्मू और कश्मीर के पूरो हिस्से में पहाड़ियों में बसा एक कम पेड जो है वो उगपाते हैं क्योंकि यहाँ पर जो तातमान है बचो वो बर्फ के कारण बहुत ही कम रहता है जिसके कारण पेड बहुत कम उगपाते हैं पानी के पीने के लिए लोग गर्मी के महीनों में पिघलने वाली बर्फ पर निर्भर रहते हैं और यहां के लो जो भी उनी जो वस्त्वे होती है जैसे पश्मीना शौल है वो बहुत ही महंगी होती है। लग्दाक के लोग बड़ी सावधानी से उस उन को इकठा करके कश्मीर के व्यापारियों को बेज देते हैं। मुख्यत कश्मीर में ही पश्मीना शौले बुनी चाती हैं और यहां के लोग दूद से बने पदार्थ जैसे मक्खन, चीज, वह मास खाती हैं। ठीक है? और हर एक परिवार के पास कुछ गाएं, बकरी और क्या होते हैं? याक होते हैं। और जो ये पार्ट है बच्चो ये क पर है, ठीक है? बिल्कुल समुदर के ये तटिये छेत्र है, अब उसके बाद इसके बारे में पढ़ लेते हैं, केरिला पश्चिम के दक्षनी पश्च्मी कोने में बसा हुआ राज्य है, यह एक तरफ से समुदर से गिरा हुआ है और दूसरी तरफ ये पहाडियों से गिर हुआ है, और इन पहाडियों पर विविद प्रकार के मसाली, जैसे की काली, मेर्च, लौंग, इलाइची, ये सभी उगाए जाते हैं, इन मसालों के कारण यह है, छित्र व्यपारियों के लिए बहुत ही आकर्शक बना, सबसे पहले अर्बी एम यहुदी, जो है केरल आए तो कौन आए थे सबसे पहले, अर्बी एम यहुदी, ऐसा माना जाता है कि इसा मसी के धरमदूत संत थौमस लगबग 2000 साल पहले यहां आए थे, केरला में जो ज़्यादातर लोग जो रहते हैं, उनका धरम जो है, वो क्रिश्चन है, और वो इसा मसी को मानते हैं, वो इसी क जाता है, अरब से कई वैपारी यहां आकर बस गए, इबन बतूता ने जो करीब 700 साल पहले यहां आए, अपनी जो यात्रा विर्तान्त में मुसल्मानों के जीवन का विवरन देते हुए लिखा है, कि मुसल्मान समुदाय की यहां बड़ी इज़त थी, ठीक है, वासकोडी पानी के जहाद से यहां पहुचे थे, तो पुर्तगालियों ने यूरोव से भारत तक का समुदरी रास्ता जाना था, तो यह कुछ इंफर्मेशन है बच्चों जो आपको यहां पर दी गई है, अब देखे, निमलिकित प्रशनों के उतर दीजिए, तो आपको इन प्रशन और अगर आप पॉलिटिकल मैप में दिल्ली को दिखाएंगे, तो यह जो है छोटा सा, ठीक है, यह हमारा जो है क्या है, दिल्ली है, ठीक है, क्वेशन नमबर टू गिवन है बच्चों कि अपनी ग्रहे राज्य के विशे में कुछ रोचक जानकारी एकत्र करके लिखनी है तो आप इसको कैसे लिखेंगे, देख लेते हैं, सो बच्चों आपको दिल्ली के बारे में लिखना है, देखे, दिल्ली अधिकारिक तौर पर राष्ट्री राजधानी छेत्र दिल्ली, भारत की राजधानी और एक केंद्र साशीति प्रदेश है, ठीक है, दिल्ली नई दिल्ली और दिल्ली में स्थापित हैं, 1484 वर्ग किलोमेटर में फैला दिल्ली जन संख्या के तौर पर भारत का दूसरा सबसे बड़ा महानगर है, यहां बोली जाने वाली मुख्य भाशाएं हैं हिंदी, पंजाबी, यूर्दू, अंग्रीची, उसके बाद देखिए भारत में दिल्ली का एतिहासिक महत्व है, पूरो में यमुना नदी है, जिसके किनारे यह बसा है, यमुना नदी के किनारे स्थेत इस नगर का गौरो शाली पौरानिक इतिहास है, यह भारत का अती प्राचीन नगर है, पुराना किला, जंतर मंतर, कुतुब मिनार, लाल कि हो, next question है, भारत वीविधिता में एकता वाला देश कैसे है, यह आपको बताना है, तो इसका आनसर भी देख लेएं, कैसे लिखना है आपको, भारत में वीविधिता में एकता की प्रशीद अवधारिना बिल्कुल सटीख बैठती है, विविदता यानि जो अलग-अलग हमारा बच्चो संस्कृती है अलग-अलग धर्मों के लोग यहां रहते हैं लेकिन फिर भी सभी लोग मिल जुलकर जो है बिना किसी मत बेद के यहां पर रहते हैं तो विविदता में एकता कार्थ है अनेकता में एकता कई वरसों से इस अफधारणा को साबित करने वाला भारत एक स्रिष्ट देश है, भारत एक ऐसा देश है जहां पर विविदता में एकता देखने के लिए ये बहुत सपस्ट है क्योंकि अपने धर्म के लिए एक दूसरे की भामनाओं और भरोसे को बिना आहत किये कई धर्मो नसलों संस्कृतियों और परंपराओं के लोगों को लोग जो है वो एक साथ ही रहती हैं, तो इसलिए ये बिलकुल सटीक बैठता है कि जो भारत है उसमें विविदता में एकता है, तो इस तरह से आप इसका अंसर लेक सकते हो, so students I hope बच्चों आपको वक्षीट क्लियर है अगर क्लियर है तो वीडियो को लाइक शेर जरूर कीजिए, चैनल को सब्स्राइब कीजिए and thanks for watching.